हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल talent awakener पे और मैं हूं आपका दोस्त Varun Singh.
और मैं सुशील।
दोस्तों, हमने अपने film एंड वीडियो कम्युनिकेशन वाले वीडियो में कैसे एक इंडिविजुअल उसको करियर के रूप में चूज कर सकता है उसके बारे में बात करी थी। आज हम उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए अपने बैचलर ऑफ डिज़ाइन सीरीज में ही एक नए वीडियो के साथ आए हैं जो हमारे film एंड वीडियो कम्युनिकेशन से रिलेट करता है। तो आइए उस पर बात करते हैं और जानते हैं कि क्या और उस करियर में हम ऐड कर सकते हैं। और उससे पहले मैं स्वागत करना चाहूँगा अपने दोस्त का। हेलो सर, स्वागत है आपका talent awakener के मंच पे। आ, आप ऐसे ही मुस्कुराते रहते हो और बहुत मज़ा आता है। तो सर, आज हम क्या नया लेके आए हैं ऑडियंस के लिए?
वरुण जी, अभी आपने एक वीडियो की बात की जो हमने ही शूट किया था, film and video communication.
जी सर। हम्म, हम्म, हम्म। जी सर।
उसी वीडियो की कनेक्टिविटी को आज हमने आगे बढ़ाया है, क्योंकि आज हम जिस इंस्टीट्यूट की बात करेंगे उसे film and television institute of India कहा जाता है, बट हमने पहले के वीडियोस में film एंड वीडियो की बात की है, इसी वजह से उसकी कंटिन्यूटी में आज हम अपने व्यूअर्स के लिए FTII ये इंस्टीट्यूट लेके आए हैं।
ओके। जी। ओके।
जबकि हम बात कर रहे थे करियर आफ्टर ट्वेल्थ की, बट अभी जब इस इंस्टीट्यूट में जो जो कोर्सेज चल रहे हैं उसके बारे में बातचीत होगी तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे कुछ ऐसे करियर ऑप्शंस हैं जो आफ्टर ग्रेजुएशन हैं और कुछ ऐसे कोर्सेज हैं जो आफ्टर ट्वेल्थ हैं।
जी, जी, जी। ओके। ओके।
बट उस कनेक्टिविटी को आगे बढ़ाते हुए ताकि हमारे व्यूअर्स को कंफ्यूजन ना हो और हमारे व्यूअर्स के पास वो सारे ऑप्शंस अवेलेबल हों जो film and television institute से जुड़े हैं।
ओके।
इसीलिए वरुण जी आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे।
ओके, तो एक तरह से देखा जाए सर तो ये एक कॉम्बो है अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट दोनों के लिए।
जी जी जी।
Okay, that's great sir. Sir मैं uh, आपसे जानना चाहूँगा कि जो FTII है, uh, ये कहाँ पे एस्टैब्लिश हुआ और कौन से साल में इसकी शुरुआत हुई?
जी जी। FTII Varun ji 1960, 1960 में Pune में इस्टेब्लिश किया गया।
ओके।
आपको पता है कि मुंबई को माया नगरी कहते हैं, film सिटी कहते हैं, तो उसी के पास ये Pune शहर पड़ता है और वहीं पे इस इंस्टीट्यूट को इस्टेब्लिश किया गया है।
जी, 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 जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। ओके।
जो मेन मोटो इसका ये है कि आप जो है film एंड टीवी की फील्ड से रिलेटेड जो भी कोर्सेज हैं या जो बारीकियां हैं उसको, उसकी स्टडी आप इस इंस्टीट्यूट में कर सकते हैं।
ओके। ओके, ओके। सर, जो ऑडियंस है उन्होंने हमारा film एंड वीडियो कम्युनिकेशन वाला वीडियो देखा ही है, तो उनको कहीं ना कहीं जो बेसिक्स है उनके बारे में तो आइडिया है ही, बट फिर भी हमारी ऑडियंस जानना चाहेगी कि जो FTII है इसमें क्या-क्या कोर्सेज कराए जाते हैं और कोई एज अ अंडर ग्रेजुएट की अगर बात करें या पोस्ट ग्रेजुएशन की आगे बात करें तो कोई कौन-कौन से कोर्सेज को चूज कर सकता है सर, प्लीज़ उसके बारे में गाइडलाइन करें।
वरुण जी, ये बताने के लिए मैं अपने व्यूअर्स का ध्यान इस बोर्ड, वाइट बोर्ड की तरफ आकर्षित करना चाहूँगा। देखिए, film and television institute of India में जो कोर्सेज हैं उसको हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। First one is film wing and second one is TV wing. ठीक है, Film wing and TV wing. अगर हम बात करें Film विंग की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Film विंग के सात प्रकार के कोर्सेज होते हैं।
Okay.
जैसे पहला है direction and screen play writing, second one is cinematography, third one is editing, fourth one is sound recording and design.
Okay. hmm Okay.
पांचवें नंबर का जो कोर्स है वो art direction and production design से रिलेटेड है।
हम्म
छठे नंबर पे हम स्क्रीन एक्टिंग की बात करेंगे और सातवें नंबर पे screen writing, film, television and web series.
ओके। Okay.
ये जो सात प्रकार के कोर्सेज हैं वो Film विंग से रिलेटेड हैं।
ओके।
Film विंग के साथ साथ कुछ ऐसे व्यूअर्स भी होते हैं जिन्हें टीवी देखना पसंद है, कुछ ऐसे व्यूअर्स भी होते हैं जो Film में विंग पसंद करते हैं, है ना।
बिल्कुल सर। बिल्कुल बिल्कुल।
आपको क्या पसंद है वरुण जी वैसे?
सर मतलब मैं दोनों का कॉम्बो यूज़ करता हूँ, मतलब फिल्म्स के तरफ भी हूँ और टीवी के तरफ भी हूँ। बेसिक मैं कोशिश करता हूँ कि जहाँ से मुझे लर्निंग मिल जाए, क्योंकि आपको हर जगह से लर्निंग मिल जाती है, तो मैं रिलेट कर पाता हूँ।
हम्म।
तो जी सर।
जी जी वरुण जी, तो अब हम बात करेंगे टीवी विंग की। तो टीवी विंग में जो जो कोर्सेज हैं, सबसे पहले उसमें डायरेक्शन का आता है, सेकंड पे है electronic cinematography, third one is video editing, fourth में हम बात करेंगे sound recording and television engineering की, पांचवा है animation and visual effects design.
Okay.
तो ये जो पांच कोर्सेज हैं वो टीवी विंग से रिलेटेड हैं।
जी सर।
और वरुण जी आप जानते हैं कि आप हॉल में जब जाते हैं, cinema हॉल में, एक मूवी तीन घंटे दो घंटे के आसपास ख़त्म हो जाती है, बट जो टीवी विंग है, सीरियल्स हैं, वो सालों चलते रहते हैं।
जी सर। बिल्कुल सर। बिल्कुल।
तो दोनों का टेस्ट और दोनों के जो व्यूअर्स हैं वो अलग-अलग हैं।
ओके।
तो करियर को चूज करते वक्त इस फील्ड में ये ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आपका इंटरेस्ट किस फील्ड में है। आप लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए सीरियल्स करना चाहते हैं या एक मूवी बनाई जो तीन घंटे दो आवर्स में कभी भी वो फिनिश हो जाती है, क्योंकि दोनों की स्क्रीन प्ले डायरेक्शन वो अलग-अलग होगा।
ओके। बिल्कुल सर। बिल्कुल सर, बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है ना वरुण जी? जी
आ, तो जो ऑडियंस है उनको ये तो कहीं ना कहीं पता चल गया होगा, जैसे सर ने बताया कि कौन-कौन से कोर्सेज आप चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आप Film की फील्ड में भी जा सकते हैं और आप टीवी की फील्ड में भी जा सकते हैं, ये आपके इंटरेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है। ओके, तो सर ऑडियंस के मन में एक और सवाल है जो मतलब बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, क्योंकि वही उनके पहले कदम को निर्धारित करेगा। तो जो ऑडियंस है वो ज़रूर ये सवाल पूछना चाहेगी कि इन कोर्सेज के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो होना चाहिए और कोर्सेज का जो ड्यूरेशन है पर्टिकुलरली वो कितने टाइम का है, प्लीज सर.
जी जी जी, ये बहुत बढ़िया सवाल पूछा वरुण जी। फिर मैं अपने व्यूअर्स का ध्यान एक बार इस वाइट बोर्ड की तरफ आकर्षित करना चाहूँगा। देखिए, हमने यहाँ पे एक बाइफर्केशन किया है।
ओके.
जो पहले चार कोर्सेज हैं film विंग के, उनके लिए graduate in any discipline, और ये जो कोर्स है वो तीन साल का, थ्री इयर्स की इसकी ड्यूरेशन है।
जी सर। okay. ओके।
नाम मैं बता देता हूँ एक बार फिर से, direction and screenplay writing, cinematography, editing and sound recording and design.
जी sir. Okay. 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 Okay, done.
तो ये जो चार कोर्सेज हैं, इसमें जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है एजुकेशनल, उसमें ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन और इन चारों कोर्सेज की ड्यूरेशन तीन साल की है।
ओके जी।
उसके बाद film विंग में ही जो बाकी तीन कोर्सेज बचे हैं उसके बारे में बताऊंगा कि art direction and production design, ये भी आफ्टर ग्रेजुएशन का ही कोर्स है, बट यहाँ पे कुछ स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन चाहिए होती है, जैसे bachelor degree in applied arts, architecture, painting, sculpture, interior design और related fields in fine arts और equivalent diploma from a recognised institute in any of the above.
Okay. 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 Okay.
अगर आपको art direction and production design में, प्रोडक्ट डिज़ाइन में जाना है तो आपके पास जो ग्रेजुएशन की डिग्री होती है वो इस फील्ड की होनी चाहिए।
ओके, ठीक है।
यहाँ पर ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन।
ठीक है, डन। जी सर।
आगे screen acting, screen writing, film, television and web series, यहाँ ये जो कोर्स ड्यूरेशन है वो दो साल का है और यहाँ पे भी graduate in any discipline.
Okay.
हाँ, तो मतलब शुरू के चार कोर्सेज और लास्ट के जो दो कोर्सेज हैं, इन दोनों छह कोर्सेज के लिए ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन। और जो हमारा art direction and product design का है उसमें ग्रेजुएट इन जो है पेंटिंग, स्कल्पचर, इंटीरियर डिज़ाइन, ये जो सीरीज है, इन सब कोर्सेज में व्यूअर्स को या कोई भी कैंडिडेट है उसको जो है ग्रेजुएट होना चाहिए।
ओके।
और ड्यूरेशन के बारे में हमने बताया कि तीन साल, तीन साल और दो साल।
ओके।
और अगर हम बात करें टीवी विंग की, on the other hand TV wing के जो कोर्सेज हैं आप देखेंगे वरुण जी के direction, electronic cinematography, video editing, sound recording and television engineering, ये कोर्सेज एक साल के हैं।
जी सर। हम्म। okay. hmm hmm. ओके जी।
दूसरा ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन, मतलब इन कोर्सेज के लिए भी ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन होना चाहिए किसी कैंडिडेट को।
हम्म।
और यहाँ पे एक अच्छी बात यह है कि वन ईयर का है। अब स्टूडेंट्स या कैंडिडेट अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग फिर यहाँ पे उनको एक ऑप्शन मिलता है, क्योंकि अगर वो टीवी विंग में जाएंगे तो उस कोर्स की ड्यूरेशन केवल एक साल ही है।
ओके। जी सर। ओके।
और अगर वो film विंग में आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन साल का, दो साल का, है ना।
दो साल, बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसे बाइफर्केशन है। और इससे भी इंटरेस्टिंग बात वरुण जी ये है कि इन कोर्सेज के अलावा एक कोर्स और होता है FTII में, उसको कहते हैं animation and visual effect design.
जी सर, बिल्कुल। जी सर। हम्म। Okay.
इस कोर्स की ड्यूरेशन तीन साल है, बट इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि ये आफ्टर ट्वेल्थ होता है।
ओके।
ओके, ठीक है।
तो हमने अपने जो बैचलर ऑफ डिज़ाइन सीरीज़ में करियर आफ्टर ट्वेल्थ को हम पर हमने फोकस किया था, तो ये हमारा इंस्टीट्यूट जो है उससे भी कनेक्ट होता है, क्योंकि आफ्टर ट्वेल्थ यहाँ पे animation and visual effect design की पढ़ाई भी कराई जाती है।
जी सर। ओके। Okay, done.
जी Varun ji.
Sir thank you very much. आपने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है और कितने टाइम का कोर्स ड्यूरेशन है वो भी क्लैरिफाई किया। ऑडियंस ने ये भी जाना कि वो film के अंदर और टीवी विंग्स दोनों के अंदर अपना करियर बना सकते हैं। और आज पता है क्या हो गया है, मतलब आज आप नोटिस करें तो चाहे आप एक film एक्टर हैं या इवन आप टीवी में भी एज एन एक्टर हैं, तो आप देखें कि दोनों को ना ऑडियंस जो है लोग बहुत पसंद करते हैं। वो देखते हैं कि क्वालिटी और टैलेंट आप कैसे अपना एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो दोनों ऑप्शंस आपके लिए खुले हुए हैं, आपको डिसाइड करना है कि आप कितना रिलेट कर पाते हैं इस पर्टिकुलर करियर के साथ। आ, सर आ, जो हमारी ऑडियंस है उसको समझ में आया कि कोर्सेज के बारे में पता चला, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में पता चला, मगर साथ साथ वो एक चीज़ और जानना चाहते हैं कि जो ये मतलब कोर्स है बेसिकली, तो इसके लिए अगर वो तैयारी करना चाहें तो जो, जो पैटर्न होता है बेसिकली एग्जाम पैटर्न का, सर उसके बारे में वो मतलब कैसे आ, कोई गाइडलाइन उनको क्या कर सकते हैं वो प्लीज़ आप बताएं।
जी वरुण जी। Varun ji, FTII में स्टडी करने के लिए कैंडिडेट को एक एग्ज़ाम देना पड़ता है जिसको कहते हैं जे ई टी, जेट, ठीक है, जॉइंट एंट्रेंस टेस्ट।
जी जी। ओके जी। ओके।
इस इंस्टीट्यूट में पढ़ने के लिए आपको जेट का एग्ज़ाम देना है और जेट का जो एग्ज़ाम है वो दो पार्ट्स में डिवाइड है, पार्ट वन और part two.
ओके। Okay.
Part one को अगेन दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, पार्ट ए और part B.
Hmm hmm.
Part A twenty marks का है और पार्ट बी थर्टी मार्क्स का है। इन दोनों ही पार्ट्स में एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन आते हैं और इसका जो ड्यूरेशन है वो थ्री आवर्स का है।
ओके। ठीक है। ओके।
इसके अलावा पार्ट ए के बाद पार्ट बी है।
हम्म हम्म।
पार्ट बी में डिस्क्रिप्टिव आंसर टाइप के क्वेश्चंस आते हैं जिसकी वेटेज जो है वो फिफ्टी मार्क्स की है।
ओके।
और इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन पेपर है वो आप इस इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे जाके देख भी सकते हैं।
ओके।
जी जी वरुण जी, क्योंकि देखिए ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन है तो क्वेश्चन जो है हर एक फील्ड से मिले जुले टाइप के क्वेश्चन आते हैं, बट एक सीन क्रिएट करके, ये जो आप सेकंड पार्ट देख रहे हैं इसमें एक सीन क्रिएट किया जाता है जिसके बारे में कहा जाता है कि आप इसमें जो है डिस्क्राइब कीजिए, इसकी डायरेक्शन कैसे करेंगे या इसमें सिनेमेटोग्राफी कैसी होगी, है ना।
हम्म हम्म। ओके। हम्म हम्म।
तो इस टाइप के क्वेश्चन इसमें आते हैं। मैं अपने व्यूअर्स को कहना चाहूँगा कि जो है आप इसकी वेबसाइट पे जाकर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देख सकते हैं।
ओके
जी वरुण जी।
Okay sir thank you very much for all the guidance. आपने सारे डाउट्स जो थे व्यूअर्स के मन में उनको क्लियर किया होगा। इवन मैं एक ऑडियंस को एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि आपने आज ये जाना कि जो FTII है वो बेसिकली क्या है, वो कौन-कौन से कोर्सेज प्रोवाइड करता है, क्या exam pattern है। मैं आपको साथ में ये भी कहूँगा कि जो हमने film and video communication का जो वीडियो बनाया था उसको भी आप एक बार जाके दोबारा चेक करें, देखें, तो क्या होगा आप दोनों कड़ियों को जोड़ पाएंगे एक साथ और मेरे ख्याल से ज़्यादा awareness ऑडियंस को आएगी। So sir thank you very much for this. और आज का अपना वीडियो एंड करने से पहले, जैसे हम हमेशा अपने वीडियोस में करते हैं, कोई ना कोई स्टोरी लेके आते हैं। ये वाला जो फील्ड है ना, मतलब film की बात करें, वीडियो कम्युनिकेशन की बात करें, आज टीवी विंग की, film विंग की बात करें, तो क्या होता है कि ये आपको बहुत ऊंची उड़ान देता है, ठीक है। आप एफर्ट्स करते हैं और बहुत जल्दी आप लोगों के दिलों में अपनी जगह बना लेते हैं। बट एक चीज़ का ध्यान बहुत रखना इंपॉर्टेंट होता है, ये एक स्टोरी से मैं रिलेट करूँगा कि क्या होता है कि काफ़ी बार जब हम बहुत ऊंची उड़ान रखते हैं ना तो हमारे पाँव ज़मीन पे नहीं रहते और काफ़ी बार कुछ गड़बड़ी हो जाती है। तो एक स्टोरी है बड़ी खूबसूरत सी, बहुत टचिंग है वो। क्या हुआ कि एक बार एक क्लास के अंदर एक शिक्षक थे, वो पढ़ा रहे थे बच्चों को। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक रेखा खींच दी बोर्ड के ऊपर। सर मैं मार्कर चाहूंगा एक minute, thank you very much sir.
जी जी Varun.
तो क्या किया उन्होंने, उन्होंने एक रेखा खींच दी और वहाँ जो बच्चे बैठे थे, जो उनकी क्लास में थे, उनको कहा बेटा ज़रा आप उठकर आइए और इस रेखा को ना छोटा कर दीजिए। तो एक बच्चा उठकर आया और उसके मन में था कि ये पता नहीं शिक्षक ने इतना आसान सवाल कैसे पूछ लिया, हमेशा तो बड़े मुश्किल मुश्किल सवाल पूछते हैं। तो वो आया और उसने इस रेखा को ऐसे करके मिटा दिया। तो वो जाके बैठ गया और उसके बाद शिक्षक ने एक और बच्चे को बुलाया और बोला कि बेटा एक काम करो, इस रेखा को और छोटा कर दो। तो वो बच्चा आया दोबारा, उसको भी यही लगा बड़ा आसान सा सवाल है, उसने उस रेखा को फिर छोटा कर दिया। फिर एक तीसरे बच्चे को बुलाया, वो उठकर आया, मगर कुछ उसने कुछ ऐसा किया जो बहुत चौंकाने वाला था और कुछ अलग था। वो गया और उसने उसके बगल में एक बड़ी रेखा खींच दी। तो ये जो रेखा थी वो अपने आप छोटी हो गई। मैसेज ऑफ the story ये है कि जब आप जिंदगी में आगे बढ़ें तो याद रखिए आप किसी को नीचे गिरा के कभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। ये स्टोरी एक मैसेज देती है कि अपने, अपने काम से, अपने एनर्जी से, अपने action से अपने आप को इतना ऊंचा उठा लीजिए कि आप जिस जिससे मिलें, आपसे मिलके उस इंसान को बेहतर फील हो। तो किसी को नीचे गिरा के आप कभी ऊपर नहीं उठेंगे। आप लोगों के साथ कनेक्ट होके अपनी खूबसूरती एक्सप्रेस करके जो आपका पोटेंशियल है उसको एक्सप्रेस करके बड़े होंगे। और ये बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है, Life में हमेशा ध्यान रखिएगा, आपके बहुत काम आएगा। So thank you very much to all of you, have a great time ahead. अपना अच्छे से ध्यान रखें और उसके बाद हम दोबारा जल्द आपसे मिलेंगे अपने अगले वीडियो में। Thank you very much, have a great time, thank you.